Hello everyone, तो आज हम इस वीडियो के द्वारा गुजरात बोर्ड का हिंदी जो कि क्लास 12th का है, इसके चैप्टर नंबर 18 मेरे राम का मुकुट भीग रहा है इसे पढ़ने वाले हैं, जिसे लिखा है vidyaniwas misra ने। ये इस चैप्टर का Part-1 है, तो आइए इसे हम स्टार्ट करते हैं। मेरे राम का मुकुट भीग रहा है लिखा है vidyaniwas misra ने, जिनका जन्म सन 1925 ईस्वी में और इनका निधन सन 2005 ईस्वी में हुआ था। vidyaniwas misra का जन्म 28 जनवरी 1925 को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के पकड़डीहा गांव में हुआ था। वाराणसी गोरखपुर में उन्होंने शिक्षा प्राप्त की। हिंदी के मूर्धन्य साहित्यकार ने अमेरिका वाशिंगटन में अध्येता रहे। मध्य प्रदेश प्रशासन में सूचना विभाग में कार्यरत रहे। बाढ़ में अध्यापन के क्षेत्र में 1968 से 1977 तक वाराणसी में अध्यापक कुलपति भी रहे। तो ये किस किस क्षेत्र में अग्रणी रहे हैं, इनकी भूमिका रही है। इनका जन्म जो है वो 28 जनवरी को 1925 ईस्वी में हुआ था। ये कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के पकड़डीहा गांव में, और वहीं वाराणसी गोरखपुर में ही उन्होंने अपनी शिक्षा प्राप्त की। साहित्यकार बने और मध्य प्रदेश प्रशासन में सूचना विभाग में काम किया। बाढ़ में अध्यापन के क्षेत्र में 1968 से 1977 तक वाराणसी में अध्यापक कुलपति भी रहे। भ्रमरानंद स्वयं को मानने वाले vidyaniwas misra हिंदी के प्रतिष्ठित आलोचक, ललित निबंधकार के रूप में जाने गए हैं। मिश्र जी के निबंधों में प्रकृति, लोकतत्व, बौद्धिकता, सर्जनात्मकता, कल्पनाशीलता, काव्यात्मकता, भाषा की सृजनात्मकता एक साथ अंतर्ग्रंथित मिलती है। महाभारत का काव्यार्थ, भारतीय भाषा दर्शन की पीठिका, स्वरूप विमर्श, निबंध संग्रह, गांधी का करुण रस, हिंदी और हम, वाचिक कविता, भोजपुरी साहित्य के सरोकार जैसी प्रसिद्ध रचनाएं उन्होंने लिखी है। तो ये कौन कौन सी रचनाएं लिखी गई हैं, ये इनके नाम दिए गए हैं। इनकी रचनाओं में हम देखेंगे कि प्रकृति, लोक तत्व, बौद्धिकता, सर्जनात्मकता, कल्पनाशीलता, काव्यात्मकता, भाषा की सृजनात्मकता, ये सब आपको एक साथ देखने को मिलते हैं।
मानव जीवन में अनेक चिंताएं व्याप्त हैं। प्रस्तुत निबंध में, ये जो हम लोग चैप्टर पढ़ रहे हैं ये निबंध है। प्रस्तुत निबंध में मिश्र जी ने पौराणिक मिथक के माध्यम से मानव चिंताओं के अत्यंत सुंदर एवं मार्मिक शब्दों की प्रस्तुति की है, जो अत्यंत संवेदनापूर्ण जीवन चित्र प्रस्तुत करती हैं। कौशल्या माता का यह विचार सर्वथा युक्तियुक्त है कि इस मौसम में मेरे राम का मुकुट भीग रहा होगा, अर्थात वे बहुत सी कठिनाइयों का सामना कर रहे होंगे। तो मानव जीवन में बहुत सारी चिंताएं लोगों को लगी रहती हैं। इसी के बारे में मानव चिंताओं का बहुत ही सुंदर तरीके से मिश्र जी ने वर्णन किया है। यहाँ पे वो कहते हैं कि कौशल्या माता किस प्रकार से चिंतित हो रही हैं और ये सोच रही हैं कि मेरे राम का, उनके पुत्र राम का मुकुट भीग रहा होगा, अर्थात जब वो वन गए थे, उनको वनवास हुआ था, तब वो कितने कठिनाइयों का सामना वो कर रहे होंगे। महीनों से मन बेहद बेहद उदास है। उदासी की कोई खास वजह नहीं, कुछ तबीयत ढीली, कुछ तनाव के और कुछ उनसे टूटने का डर। खुले आकाश के नीचे भी खुलकर सांस लेने की जगह की कमी है। जिस काम में लगकर मुक्ति पाना चाहता हूँ उस काम में हजार बाधाएं कुल ले देकर उदासी के लिए ही इतनी बड़ी चीज़ नहीं बनती। फिर भी रात दिन नींद नहीं आती। दिन ऐसे बीतते हैं जैसे भूतों के सपनों की एक रील पर दूसरी रील चढ़ा दी गई हो और भूतों की आकृतियाँ और डरावनी हो गई हों। इसलिए कभी-कभी तो बड़ी से बड़ी परेशानी करने वाली बात हो जाती है और कुछ भी परेशानी नहीं होती, उल्टे ऐसा लगता है जो हुआ है एक सहज क्रम में हुआ है, न होना ही कुछ अटपटा होता। और कभी-कभी कुछ मामूली सी बात भी भयंकर चिंता का कारण बन जाती है। तो इसमें कह रहा है कि लेखक का मन उदास है और महीनों से उदास है। कारण है कि कभी उनकी थोड़ी तबीयत है वो ढीली लगती है, कभी तनाव और कभी कुछ ज़्यादा काम का बोझ हो जाने से वो उदास हैं। उन्हें रात दिन यहाँ तक कि नींद भी नहीं आती। ये इतनी बड़ी समस्या नहीं है, लेकिन इससे बड़ी बड़ी भी बाधाएं आती हैं, लेकिन उनको रात दिन नींद भी नहीं आती है और तरह तरह के सपने सजाते हैं, उनको तरह तरह के सपने सताते हैं और ये समय बिताना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। देखते हैं आगे क्या है।
अभी 2-3 दिन रात पहले मेरे एक साथी संगीत का कार्यक्रम सुनने के लिए 9 बजे रात गए। साथ में जाने के लिए मेरे एक चिरंजीव ने और मेरी एक मेहमान महानगरीय वातावरण में पली कन्या ने अनुमति मांगी। वह आजकल की असुरक्षित स्थिति का ध्यान करके इन दोनों को जाने तो नहीं देना चाहता था, पर लड़कों का मन तो भी रखना होता है। कह दिया 1-1.5 घंटे सुनकर चले आना। अब यहाँ क्या स्थिति हो रही है कि लेखक के एक साथी है, वो रात को 9 बजे एक संगीत कार्यक्रम में गए हैं और लेखक की अनुमति से अपने साथ उनके एक चिरंजीव और उनकी एक मेहमान है वो कन्या को भी अपने साथ ले गए हैं। ये उनको जाने तो देना नहीं चाहते थे लेखक, लेकिन उनको जाने दिया क्योंकि बच्चों का मन भी रखना पड़ता है, लड़कों का मन भी रखना पड़ता है, और इसी शर्त पे जाने दिया कि 1-1.5 घंटे में वापस आ जाना। ये कौन सा कार्यक्रम था? संगीत का कार्यक्रम। रात का 12 बज गए, लोग नहीं लौटे। गृहिणी बहुत उद्विग्न हुई, यानी घबराई, झल्लाई। साथ में गए मित्र पर नाराज होने के लिए संकल्प बोलने लगी। और उसके बाद इतने में जोर की बारिश आ गई। छत से बिस्तर समेटकर कमरे में आया। गृहिणी को समझाया, बारिश थमेगी आ जाएंगे, संगीत में मन लग जाता है तो उठने की तबीयत नहीं होती, तुम सो, ऐसे बच्चे नहीं हैं। पत्नी किसी तरह शांत होकर सो गई, पर मैं अकेला उठा। बारिश निकल गई, ये लोग नहीं आए। बरामदे में कुर्सी लगाकर राह जोहने लगा। दूर कोई भी आहट होती तो उदग्र होकर फाटक की ओर देखने लगता। रह रहकर बिजली चमक जाती थी और सड़क छिप जाती थी, पर सामने की सड़क पर कोई रिक्शा नहीं, कोई चिरई का पूत नहीं। एकाएक कई दिन से मन में उमड़ती घुमड़ती पंक्तियां गूंजने लगी। अब ये लोग संगीत के कार्यक्रम में गए हैं, लेखक के एक साथी हैं और चिरंजीव और उनकी एक मेहमान कन्या। उनको कहा गया था कि आप 1-1.5 घंटे में लौट आना, लेकिन रात के 12 बज गए हैं, वो लोग अभी तक वापस नहीं आए हैं। इससे उसकी जो गृहिणी है, लेखक की पत्नी है, वो बहुत घबरा जाती है और उसके मित्र पर, लेखक के मित्र पर नाराज़ होती है। इतने में ही ज़ोर से बारिश होती है। बिस्तर जो छत पर पड़ा है उसे कमरे में ले आती है और उसको लेखक गृहिणी को समझा बुझाकर सोने के लिए कह देता है। तो गृहिणी सो जाती है, लेकिन लेखक को इसलिए नींद नहीं आती है घबराहट के कारण कि क्यों नहीं आए हैं। बारिश रुक जाती है लेकिन कहीं भी दूर दूर तक वो दिखते नहीं हैं उनके बच्चे, और ये और घबरा रहे हैं। अंत में लेखक कुर्सी लगाकर दरवाजे पर ही बैठ जाते हैं और एकाएक उमड़ती घुमड़ती पंक्तियाँ गूंज उठती हैं। वो सोच रहे हैं कि क्या जब भी कोई परेशानी आती है तो हमें कुछ कुछ याद आता है, वैसे ही लेखक को भी यहाँ पे कुछ पंक्तियाँ याद आ रही हैं। क्या है वो पंक्तियाँ? मोरे राम के भीजे मुकुटवा, लक्ष्मण के पटुकवा, मोरी सीता के भीजे सेनुरवा, त राम पर लौटही। यहाँ इसका अर्थ क्या हुआ? मेरे राम का मुकुट भीग रहा होगा, मेरे लखन का पटुका यानी दुपट्टा भीग रहा होगा, मेरी सीता की मांग का सिंदूर भीग रहा होगा, मेरे राम घर लौट आते हैं। तो ये जो गीत है ये कब गाया जाता था? बचपन में दादी नानी जाते समय यह गीत गाती। मेरे घर से बाहर जाने पर, विदेश में रहने पर वे यही गीत विह्वल होकर गाती और लौटने पर कहती, मेरे लाल को कैसा वनवास मिला था। जब मुझे दादी नानी की इस आकुलता पर हंसी भी आती। गीत का स्वर बड़ा मीठा लगता है, हाँ, तब उसका दर्द नहीं छूता। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये उनकी राह देख रहे हैं, लेकिन वो लोग अभी लौटे नहीं हैं और उनको ये पंक्तियाँ याद आ रही हैं, गीत गा रहे हैं। ये गीत कौन सा है? लेखक के बचपन में इनकी दादी नानी गीत गाती थी जब लेखक जो है घर से बाहर विदेश जाते थे। तो जब वो लौटते थे वहाँ से तो ये लोग कहते थे दादी नानी कि मेरे लाल का कैसा वनवास हुआ है कि वो हम लोगों से इतनी दूर गया है। तो यही गीत उनको याद आ रहा है और इसी सिचुएशन को वो सोच रहे हैं। इस तरह की पीड़ा नहीं समझ पाती। पिछली पीढ़ी अपनी संतान के संभावित संकट की कल्पना मात्र से उद्विग्न हो जाती है। मन में यह प्रतीति ही नहीं होती कि अब संतान समर्थ है, बड़ा से बड़ा संकट झेल लेगी। बार बार मन को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन जो लड़की दिल्ली विश्वविद्यालय के एक कॉलेज में पढ़ाती है, लड़का संकट बोध की कविता लिखता है, पर लड़की का ख्याल आते ही दुश्चिंतता होती है। गली में जाने कैसे तत्व रहते हैं, लौटते समय कुछ हो तो नहीं गया है, और भीतर अनायास अपराधी होने का भाव जाग जाता है कि मैंने जाने क्यों दिया उसको, मुझे रोकना चाहिए था या कोई व्यवस्था करनी चाहिए थी। पराई लड़की, और लड़की तो हर एक पराई होती है, धोबी की मुटरी की तरह घाट पर खुले आकाश में कितने दिन फहराएगी। अंत में उसे गृहिणी बनने जाना ही है। घर आई कहीं कुछ और हो ना जाए। अब ये डर रहे हैं कि इतने टाइम हो गया है, वो लोग अभी तक लौट कर नहीं आए हैं, और तरह तरह के ख्याल उनके मन में आ रहे हैं।
कि ये जो कल्पना है, जो संकट में कि किस तरीके से उनके बेटे को क्या हुआ होगा, क्या नहीं हुआ होगा, यही सब सोच कर वे घबरा जाते हैं। और ये एक तरफ ये भी सोचते हैं कि उनके जो संतान है वो खुद इतने लायक बन गए हैं कि वो संकटों को भी झेल सकते हैं। बार बार वे अपने मन को समझाते हैं कि जो लड़की है वो तो दिल्ली विश्वविद्यालय में पढ़ाती है और जो लड़का है वो तो कविता का लेखन करता है। तो ऐसे ख्याल पाकर वो अपने मन को तसल्ली देना चाहते कि नहीं, कुछ नहीं हुआ होगा, लेकिन जैसे ही लड़की का ख्याल आता है उनका मन घबरा जाता है और तरह तरह की बातें वे सोचने लगते हैं कि कहीं गली में कुछ न जाने कैसे तत्व रहते होंगे, कहीं लौटते समय कुछ हो तो नहीं गया। खुद अपने आप को वो अपराधी मानते हैं कि मैंने गलत तो नहीं किया उनको भेजकर, आखिर लड़की तो पराई होती है। तो ये कहा गया है कि कभी भी कोई भी काम में अगर किसी को भी अगर कोई आने वाला हो या जाने वाला हो तो इसमें क्या होता है, अगर समय पर नहीं आ रहा है वो इंसान तो लोग जाहिर सी बात है कि घबरा जाते हैं और उन्हें वो समझ में नहीं आता है और उनके मन में तरह तरह के ख्याल आते हैं कि पता नहीं क्या हुआ होगा। तो यही चिंता लेखक के मन में भी सता रही है। ये आपका Part-1 यहीं पे समाप्त होता है। उम्मीद है यहाँ तक की स्टोरी आपको समझ में आई होगी, जिसमें हमने देखा कि लेखक क्यों उदास रहता है, क्योंकि उनका मन उदास रहता है, कुछ तबीयत ढीली रहती है, तनाव है या तो काम का ज़्यादा बोझ है, रात दिन उनको नींद भी नहीं आती और तरह तरह के सपने सजाते हैं। अब संगीत में लेखक के साथी के साथ लेखक के चिरंजीव और उनकी एक मेहमान कन्या भी गई है, लेकिन वो लोग अभी तक लौटे नहीं हैं और इसी चिंता में वो कुर्सी लगाकर बैठे हैं और गीत को जो उनकी दादी नानी गुनगुनाती थी उनको याद कर रहे हैं। तो इस तरीके से उनके मन में जो भी दुश्चिंताएँ या अनायास जो अपराध होने का भाव प्रकट हो रहा है, ये हमने देखा। तो उम्मीद है आपको ये चैप्टर के Part-1 समझ में आए होंगे। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें। Thank you.